नमस्कार, आज हम लोग डिस्कस करेंगे generic name और trade name के बारे में। अभी कुछ दिन पहले हमारे प्राइम मिनिस्टर सूरत में एक मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल के इनॉग्रेशन पे गए थे, जहां उन्होंने अनाउंस किया कि हिंदुस्तान के अंदर जो ड्रग्स होंगे वो ड्रग्स generic name से प्रिस्क्राइब की जाएंगी। Medical काउंसिल ऑफ इंडिया ने भी डॉक्टर्स को एडवाइजरी इशू कर दिया कि सभी Medical प्रैक्टिशनर generic name से ही drug को प्रिस्क्राइब करें। लेकिन जो Medical प्रैक्टिशनर थे वो इस बात को मानने को तैयार नहीं, और I M A जो Medical एसोसिएशन है उन्होंने एक लेटर इशू किया, उनकी एक एक ऑर्डर इशू हुई या उनकी कह सकते हैं कि उन्होंने एक नोटिस इशू किया जिसमें यह कहा गया कि डॉक्टर्स, Medical प्रैक्टिशनर्स इस बात के लीगली बाउंड नहीं है कि वो generic drug को प्रिस्क्राइब करें। ये उनकी मर्जी है, वो generic drug प्रिस्क्राइब कर सकते हैं या वो ब्रांडेड drug प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। इन चीजों को डिटेल जानने से पहले हम आज की वीडियो के अंदर ये डिस्कस करेंगे कि आखिर ये generic name या brand name है क्या, किसी भी drug का generic name क्या होता है या किसी भी drug का brand name क्या होता है। एक और कंफ्यूजन है इन इंडिया के अंदर, हिंदुस्तान के अंदर यदि आप किसी से कोई पूछा जाए generic drug क्या है तो हमारी क्या जवाब होंगी, हमारे फार्मासिस्ट का फ्रेटर्निटी क्या जवाब होगी कि जो drug pharmacopoeia के नाम से सेल किया जा रहा है, pharmacopoeia के नाम से मार्केट किया जा रहा है, उसे हम कहेंगे ये generic drug है। और जो drug कंपनी अपने के द्वारा भी अपना नाम दिया गया उसके नाम से उस drug की मार्केटिंग की जा रही है तो हम कहेंगे ये ब्रांड ब्रांडेड drug है। यही यदि यू एस के या वेस्टर्न कंट्रीज की बात करें तो वहां का क्या होगा कि ब्रांडेड drug है, ब्रांडेड drug की एक पैटेंट पीरियड होती है और जब पैटेंट पीरियड खत्म हो गई तब वो drug हमारी generic कैटेगरी में आ जाती है। तो आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे ये कि कि, किन drug को हम कहेंगे ये generic drug है और किन drug को कहेंगे ये ब्रांडेड drug है। चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। सबसे पहले drug के नेम्स के बारे में। किसी भी drug का जो नाम है उसको हम लोग डिफरेंट टाइप से उसके नोमेनक्लेचर किया जा सकता है। First one is the chemical name, second one is the generic name, third one is the brand name, fourth one is the branded generic name and fifth one is the code number. मैं रिपीट कर रहा हूं, chemical name, generic name, brand name, branded generic name and code number. सबसे पहले देखेंगे किसी drug का केमिकल नेम क्या होता है। drug का जो केमिकल स्ट्रक्चर है और उस केमिकल स्ट्रक्चर के आधार पर यदि हम कोई नाम नोमेनक्लेचर उसका कर रहे हैं, उसका कोई नाम रखा जा रहा है, तो हम कहेंगे ये drug का केमिकल नेम है।
और जो drug का केमिकल नेम हो गए ये बहुत पॉपुलर होती है जहां पे एडवांस स्टडी की जा रही होती है या जहां पे रिसर्च का काम चल रहा होता है, वहां पे drug को जो पॉपुलैरिटी है, जो drug को जो जानते हैं हम उसके केमिकल नेम के द्वारा जानते हैं। लेकिन केमिकल नेम काफी लेंथी होता है, काफी कॉम्प्लेक्स होता है और इतना लेंथी और इतना कॉम्प्लेक्स होगा कि जनरल पब्लिक या फार्मासिस्ट या Medical प्रैक्टिशनर उस नाम को प्रोनाउंस करने में परेशानी उनको होगी, उस नाम को लिखने में परेशानी होगी, उस नाम को याद रखने में परेशानी होगी। इसलिए ये नाम हमारे प्रोफेशन के अंदर, फार्मेसी प्रोफेशन हो या Medical प्रोफेशन हो, वहां पर ये नाम ये कॉमन नहीं है। सिर्फ कहाँ पे ये केमिकल नेम कॉमन है, जहां पे हम एडवांस स्टडी कर रहे हैं या जहां पे हम रिसर्च एंड डेवलपमेंट का काम कर रहे हैं। अब दूसरी बात ये, that is the generic name. हम किसे generic name कहेंगे? सबसे पहला कि जो generic name होता है यह एक नॉन प्रोप्राइटरी नेम है। नॉन प्रोप्राइटरी नेम मीन्स इस नाम के ऊपर किसी का कोई अधिकार नहीं है। It is a non proprietary name. इसके अंदर जो एक्टिव इंग्रेडिएंट्स हैं और इसका जो नाम दिया गया वो नाम यूनिवर्सली एक्सेप्टेड है या यूनिवर्सली अंडरस्टूड है। जैसे सपोज करें हम कोई generic नाम दे बोल रहे हैं किसी तरह का, तो वो नाम बहुत आसानी से पूरे वर्ल्ड थ्रू आउट ग्लोब कोई पर्सन जो जो पर्सन फार्मेसी से या Medical फील्ड से लिंक्ड है वो समझ जाएंगे कि हम किस drug के बारे में बोलना चाह रहे हैं। तो generic drug को जब डिफाइन करें, डब्ल्यू एच ओ ने जो generic drug को डिफाइन किया है उस डब्ल्यू एच ओ के अनुसार कि generic name जो है it is a non proprietary name of the active ingredient accept and understood internationally. ये पूरे ग्लोब के अंदर हर जगह ये नाम एक्सेप्ट की जाती है। हालांकि कुछ एक्सेप्शन है, कुछ कंट्रीज हैं जहां पे वो अपना खुद generic name प्रोड्यूस करते हैं। जैसे यू एस के अंदर पैरासीटामोल है, पैरासीटामोल एक generic drug है, लेकिन वहां पर इसे हम एसिटामिनोफेन के नाम से जानते हैं। फिर भी जो generic name है थ्रू आउट ग्लोब वो यूनिवर्सली एक्सेप्टेड है और वो हमारे सभी के द्वारा समझ में आती है कि हम किन drug को डिस्कस कर रहे हैं। किसी भी drug का जब generic name दी जाती है, यूजुअली एक कमेटी होती है और कमेटी उस नाम को प्रपोज करती है और ये नाम उस drug को, उस एक्टिव इंग्रेडिएंट को दे दी जाती है और जो उसका नाम क्या होगा, it is a generic name. इस generic name की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होंगी, क्या खासियत होंगी कि ये शॉर्ट होता है केमिकल नेम के कंपेयर में, ये पॉपुलर होता है, आसानी से हम इस नाम को याद कर सकते हैं, आसानी से हम इस नाम को राइट लिख सकते हैं, आसानी से हम इस नाम को प्रोनाउंस कर सकते हैं। और इस generic name को हम कहते हैं it is the official name of the drug. और फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं generic name के बारे में। generic name क्या है कि it is a non proprietary name of the active ingredient accepted and understood internationally. It, it is short in nature compared to the chemical name. It is very popular name, easy to remember, easy to write, easy to pronounce, and it is the official name of the drug. जो Medical प्रैक्टिशनर है और जो फार्मेसी प्रैक्टिशनर है वो भी drug को इसी generic name से आइडेंटिफाई करने में उनको आसानी होती है, क्योंकि वो ड्यूरिंग स्टडी पीरियड जब वो drug के बारे में स्टडी कर रहे होते हैं तो drug के generic name के द्वारा ही उनकी सारी डिटेल में मालूम होती है। इसलिए ड्यूरिंग स्टडी उन्होंने generic name के बारे में स्टडी किया है, generic name के द्वारा उस drug को आइडेंटिफाई किया है। तब क्या कहेंगे कि जो Medical प्रैक्टिशनर है या जो फार्मेसी प्रैक्टिशनर है वो generic name से drug को बहुत आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। थर्ड पॉइंट कि जो पेशेंट है या जो केयर टेकर है पेशेंट के, वो भी generic name से drug को आइडेंटिफाई करने में उनको आसानी होगी compare to the chemical name. तो ये तो हो गया हमारे किसी भी drug का generic name क्या होता है। अब आइए third one is the brand name. Brand name के बारे में कहा जाता है कि यह एक प्रोप्राइटरी नेम है। प्रोप्राइटरी नेम मीन्स कि किसी मैन्युफैक्चरर ने किसी एक generic drug को, किसी एक generic एक्टिव generic drug को या generic name को उसने अपना नाम दे दिया और उसे हम क्या नाम देंगे, उसे हम क्या कहेंगे, it is a branded drug, sorry हाँ, it is a brand name. अब ये जो brand name है it is more shorter than the generic name, कि generic name से भी छोटा होता है। इसको आसानी से हम याद कर सकते हैं, इस वर्ड को आसानी से हम लिख सकते हैं और आसानी से हम प्रोनाउंस कर सकते हैं compare to generic name. Means जो मैन्युफैक्चरर होते हैं वो इस तरह से एक फैंसी नेम इसको देंगे, एक प्रोप्राइट एक बिजनेस के लिए एक नाम देंगे ताकि आसानी से जो डॉक्टर्स हैं, मतलब जो Medical प्रैक्टिशनर है और या जो फार्मेसी प्रैक्टिशनर है, उस नाम को वो आसानी से याद कर सके, आसानी से उसे प्रोनाउंस कर सके और आसानी से लिख सके। और इस brand name के ऊपर जो मैन्युफैक्चरर होंगे वो बहुत हेविली इन्वेस्ट करते हैं for their advertisement and for their marketing. कभी कभी एडवर्टाइजमेंट इतनी ज्यादा कर दी जाती है मैन्युफैक्चरर्स के द्वारा कि इवन जो साइंटिफिक साइंस जो साइंटिस्ट हैं, जो साइंटिस्ट कम्युनिटीज हैं, जो रिसर्च का काम कर रहे हैं, जो डॉक्टर्स हैं, जो Medical प्रोफेशनल्स हैं, वो भी कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसका generic name कौन सा है और इसका brand name कौन सा है। फॉर एग्जाम्पल जेंटामाइसिन, कि जेंटामाइसिन एक हमारा एंटीबायोटिक है और ये दूसरे नाम से ये इसका generic name है और ये एक नाम जाता है गैरामाइसिन। गैरामाइसिन क्या है, वो एक brand name है, लेकिन इतना ज्यादा कॉमन हो गई कि डॉक्टर भी कंफ्यूज जाते हैं कभी कभी, या फिर जो Medical प्रैक्टिशनर है वो भी कंफ्यूज जाते हैं कि इसमें कौन सा generic name है और कौन सा brand name है।
इस चीज को समझने के लिए हम अपने डेली जो घर के सामान है उसके ऊपर हम डिस्कस करते हैं। वहां भी जो है सामान की या जो मटेरियल्स है उसका एक generic name होता है और एक brand name होता है। जैसे फॉर एग्जांपल हम सर्फ के बारे में सभी जानते हैं। सर्फ क्या है? यह एक डिटर्जेंट पाउडर है। लेकिन सर्फ की इतनी मार्केटिंग की गई, इतनी एडवर्टाइजमेंट की गई कि हमारे जहन में बात आ गई कि Surf is a synonym of the detergent. Mean suppose करें या, या वॉशिंग पाउडर, सपोज करें कि हमें मार्केट में जाना है, हम कहेंगे हमें सर्फ चाहिए, तो हम क्या क्या कहते हैं, हम सर्फ नहीं कहेंगे, हम ये नहीं कहेंगे हमें वॉशिंग पाउडर दो, हमें कुछ और ब्रांड चाहिए। तब क्या आवाज आती है अपने अपने आप पे कि हमें निरमा सर्फ दे दो। एक्चुअल में सर्फ क्या है? एक brand name है वॉशिंग पाउडर का, और निरमा भी क्या है? एक brand name है वॉशिंग पाउडर का। दोनों अलग अलग प्रोडक्ट है। लेकिन हमने क्या किया, इतनी सी एडवर्टाइजमेंट की गई सर्फ की, इतना मार्केटिंग किया गया कि हमने हमें समझ में क्या आ रहा है कि जो वॉशिंग पाउडर है उसका सिनोनिम क्या है, it is the Surf. ठीक इसी तरह से फार्मास्यूटिकल फील्ड में भी, जैसे दूसरा एग्जांपल लेते हैं डेक्सामेथासोन। एक डेक्सामेथासोन एक स्टेरॉइडल drug है। अब ये जो डेक्सामेथासोन स्टेरॉइडल drug है, इसका मार्केट नेम, brand name है that is the Dexona. अब डेक्सोना और डेक्सामेथासोन एक दूसरे के सिनोनिम से बन चुके हैं। बहुत बार फार्मासिस्ट को, इवन फार्मासिस्ट को या Medical प्रैक्टिशनर को भी कंफ्यूजन रहता है कि कौन सा generic name है और कौन सा brand name है। तो हमने क्या स्टडी किया, केमिकल नेम क्या होता है जो उसे केमिकल स्ट्रक्चर पर डिपेंड करता है, generic name क्या होता है, एक ऐसा नाम जो यूनिवर्सली एक्सेप्टेड है और यूनिवर्सली अंडरस्टूड है, और तीसरा हमने स्टडी किया brand name, जो brand name मैन्युफैक्चरर के द्वारा किसी generic drug को दी जाती है और उस नाम को क्या नाम देते हैं, it is a branded name. अब इंडिया के अंदर, स्पेशली इंडिया के अंदर क्या होता है कि सपोज करें कि हमने कोई brand branded drug marketing की, क्या होगा कि ब्रांड drug में ब्रांड का भी नाम लिखेंगे और उसके साथ साथ उसका generic name भी लिखेंगे। अब जब हम ब्रांड का भी नाम लिख रहे हैं और generic name भी लिख रहे हैं, तब हम उस drug को क्या कहेंगे, it is a branded generic drug या branded generic dosage form. Clear हुई बात है? ब्रांड मीन्स है कि सिर्फ वहां पे brand name लिखी गई है जो किसी एक स्पेशल मैन्युफैक्चरर के द्वारा दी गई है और वो brand name उस मैन्युफैक्चरर की प्रोप्राइटरी है, उस उस मैन्युफैक्चरर की वो प्रॉपर्टी है। और ब्रांडेड generic drug का मतलब क्या हो गया कि ऐसा drug जिसके लेवल के ऊपर brand name भी लिखा हुआ है और साथ साथ क्लियर शब्दों में, क्लियर वर्ड में वहां पर उसका generic name भी लिखा हुआ है, हम इसे कहेंगे ब्रांडेड generic. अब लास्ट वाला code number. W H O हर एक drug को अपना एक नंबर देती है और हर एक generic drug को, हर एक एक्टिव कंस्टिट्यूएंट को एक नंबर देती है और उस नंबर को हम लोग क्या कहते हैं, it is a code number. बहुत से ऐसे drug हैं जो drug कोड नंबर के द्वारा ही आइडेंटिफाई होती हैं। जो Medical प्रैक्टिशनर है या जो फार्मासिस्ट है उस drug को कोड नंबर के थ्रू वो आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि ये फला generic drug के बारे में यहाँ पे डिस्कशन किया जा रहा है। तो ये हो गई हमारे chemical name, generic name, brand name, branded name and the code number.
अब एक और अलग तरह की स्टोरी है, वहां पे क्या कहा जा रहा है कि वेस्टर्न कंट्री की बात कर रहे हैं, डेवलप्ड कंट्री की बात कर रहे हैं, यू एस ए और कनाडा की बात कर रहे हैं। वहां पे क्या होगा, brand name और generic name क्या क्या मीनिंग है। इंडिया में हमने क्या कहा, generic name मीन्स कि वैसा drug जिस drug का नाम pharmacopoeia के अंदर है और pharmacopoeia के नाम से हम उस drug को मार्केटिंग कर रहे हैं, हम कहेंगे it is a generic drug. और यदि किसी मैन्युफैक्चरर ने उसका नाम दे दिया तो हम क्या कहेंगे, it is a branded drug या brand name और it is a generic name. अब हम वेस्टर्न कंट्री की बात करें, क्या होता है कि किसी भी न्यू drug को इन्वेंट करने, किसी भी न्यू drug को इन्वेंट करने के लिए एक मैन्युफैक्चरर को या इन्वेंटर को दस से पंद्रह साल या कभी-कभी बीस साल भी लग जाते हैं। दस से पंद्रह साल और कभी-कभी बीस साल भी लग जाते हैं एक drug मॉलिक्यूल को इन्वेंट करने में। और जो पैसा इन्वेस्टमेंट होता है वो almost one billion dollar, I repeat, one almost one billion dollar जो इन्वेस्टर्स हैं, वो जो इन्वेंटर हैं, वो इन्वेंटर करीब वन बिलियन डॉलर पैसा इन्वेस्ट कर रहे होते हैं। और वन बिलियन डॉलर इन्वेस्टमेंट के बाद उनका टाइम भी कितना लग रहा है, दस से पंद्रह साल, और कभी कभी ये टाइम बीस साल तक चला जाता है। तो इस चीज को रिकवर करने के लिए जो उन्होंने पैसा इन्वेस्ट किया है किसी भी न्यू drug को इन्वेंट करने में, किसी भी न्यू drug को आइडेंटिफाई करने में, और इन्वेंट करने के बाद उसकी जो जो भी इन्वेस्टमेंट है उस इन्वेस्टमेंट की रिकवरी के लिए मैन्युफैक्चरर अपने drug का पेटेंट करवा लेते हैं। पेटेंट जो होती है वो पंद्रह साल के लिए हो सकती है, बीस साल के लिए हो सकती है और दस साल के लिए हो सकती है। It vary from the country to country and the condition to condition. अब सब क्या होगा, सपोज करें कि कोई drug है, कोई न्यू drug है और उस न्यू drug को किसी मैन्युफैक्चरर ने पेटेंट करवा लिया। पेटेंट करवाने के बाद अब मैन्युफैक्चरर क्या करेगा कि उस न्यू drug का अपना एक नाम देगा और उस नाम को हम क्या कहेंगे, brand name. जब तक ये drug पेटेंट रहेंगी तब तक कोई भी मैन्युफैक्चरर, कोई भी दूसरा मैन्युफैक्चरर उस drug के डोजेस फॉर्म को मैन्युफैक्चर नहीं कर सकता। वो सिर्फ वही सिंगल मैन्युफैक्चर इन्वेस्ट मैन्युफैक्चर करेंगे जो मैन्युफैक्चरर ने उस drug को इन्वेंट किया है। जब ये पीरियड खत्म हो गई, सपोज करें कि उसकी जो पेटेंट थी वो ट्वेंटी इयर्स के लिए थी, ट्वेंटी इयर्स एक्सपायर हुए, ट्वेंटी इयर्स खत्म हो गए, ट्वेंटी इयर्स खत्म होने के बाद अब जो दूसरे मैन्युफैक्चरर हैं वो भी उस drug को मैन्युफैक्चर कर सकते हैं। और जब दूसरे मैन्युफैक्चरर उस drug को मैन्युफैक्चर करते हैं और वो उसके लिए जब लाइसेंस के लिए अप्लाई करते हैं मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस के लिए, तो हम क्या कहेंगे कि ये वो किस किसके अंडर कर रहे हैं, under the generic name, under the generic, it will come under the category of the generic drug. अब जो generic drug है और जो ब्रांडेड drug है। अब क्या होगा कि इन दोनों की जो क्वालिटी होगी या इन दोनों की जो मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस होगी वो मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस से एफ डी ए के द्वारा इशू की जाती है। F D A similar parameter adopt करता है लाइसेंस इशू करने के लिए। जो ब्रांडेड drug है, जो ब्रांडेड drug के लिए पैरामीटर थी वही सारी पैरामीटर वो यहाँ भी चेक करेगा, किसके लिए, for the generic drug. Clear हुई बात यह कि जिस मैन्युफैक्चरर ने drug को इन्वेंट किया और इन्वेंट करने के बाद उसका पैटेंट करवा लिया और पैटेंट करवाने के बाद अपना एक उसने brand name दे दी और वो जो brand name दे दी उस brand name के द्वारा वो drug मार्केट में अवेलेबल होंगे। जो मैंने Medical प्रैक्टिशनर होंगे या फार्मासिस्ट होंगे, Medical प्रैक्टिशनर उसी brand name से उस drug को प्रिस्क्राइब करेंगे और फार्मासिस्ट उसी brand name से उस drug को डिस्पेंस करेंगे। After expiry of the patent, अब वो drug जो है, जो था, जो ब्रांड drug था, अब किस कैटेगरी में आ जाएंगे, under the category of the generic drug. और कोई भी थर्ड मैन्युफैक्चरर, कोई भी मैन्युफैक्चरर हो, वो मैन्युफैक्चरर क्लेम कर सकता है कि हम इस drug को मैन्युफैक्चर करना चाहते हैं, इस drug को मार्केट करना चाहते हैं under the name of the generic drug. अब जो generic drug है और जो ब्रांडेड drug है, उन दोनों की जो लाइसेंसिंग पैरामीटर्स है, जो लाइसेंसिंग के फॉर्मेलिटीज है, वो ऑलमोस्ट सिमिलर होंगी। और एफ डी ए इस बात को एश्योर कर लेगा कि जो हमारी ब्रांडेड drug है और जो generic drug है, दोनों की एक्टिव कंस्टिट्यूएंट सिमिलर है, दोनों की एफिकेसी सिमिलर है, दोनों की फार्माकोकाइनेटिक सिमिलर है, दोनों की डिसोल्यूशन रेट सिमिलर है, एब्जॉर्प्शन रेट सिमिलर है, बायोइक्विवेलेंसी सिमिलर है, क्वालिटी सिमिलर है, प्यूरिटी सिमिलर है, स्ट्रेंथ सिमिलर है, पोटेंसी सिमिलर है। मींस दोनों drug में कोई डिफरेंस नहीं है। तब हम के तब तभी एफ डी ए जो होंगे वो generic drug को अलाउ करेंगे कि आप इस drug को मार्केट में generic name से मार्केट में सेल कर सकते हैं और वो मार्केट में अवेलेबल हो जाएंगे। अब प्रश्न यह है कि हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि ये generic drug है और ये ब्रांडेड drug है, दोनों में क्या फर्क होगा? दोनों के अंदर सिमिलरिटी हमने देख लिया कि दोनों का एक ही एक्टिव कंस्टिट्यूएंट है, दोनों की एक जैसी एफिकेसी है, दोनों की एक जैसी फार्माकोकाइनेटिक है, दोनों की dissolution rate, absorption rate almost similar है, बायोइक्विवेलेंसी ऑलमोस्ट सिमिलर है, प्यूरिटी ऑलमोस्ट सिमिलर होंगी, क्वालिटी ऑलमोस्ट सिमिलर होंगी, पोटेंसी ऑलमोस्ट सिमिलर होंगी और उनकी स्ट्रेंथ ऑलमोस्ट सिमिलर होंगी। मतलब हर एक चीज उनकी जो होगी वो सिमिलर होंगी। डिफरेंस कहां हो सकता है? तो उनके कलर में, कलर मीन्स उनके अपीयरेंस में, उनके फ्लेवर में, उनके टेस्ट में, उनके अंदर जो प्रिजर्वेटिव डाली गई है उस प्रिजर्वेटिव में, उनके अंदर जो एक्सिपिएंट्स डाली गई है उन एक्सिपिएंट्स में, या उनकी जो पैकेजिंग की गई है उन पैकेजिंग में, या उनकी जो लेबलिंग की गई है उन लेबलिंग में डिफरेंस हो सकता है। लेकिन जो एक्टिव कंस्टिट्यूएंट है, जो क्वालिटी है, जो प्यूरिटी है, जो स्ट्रेंथ है, जो पोटेंसी है, जो बायोइक्विवेलेंसी है, वो दोनों की दोनों generic drug की और ब्रांडेड drug की सिमिलर होंगी।
Generic drug का एडवांटेज क्या होगा कि जो generic drug होगा that will be much cheaper than the branded drug. यदि हम यू एस के संदर्भ में बात करें तो करीब अस्सी टू हंड्रेड परसेंट या बीस टू हंड्रेड परसेंट कह सकते हैं कि वो drug चीपर होती है। मीन्स कि ब्रांडेड drug का जो कॉस्ट होगा वो अस्सी टू हंड्रेड परसेंट ज्यादा होगा compare to the generic drug. अब प्रश्न ये है तो क्या generic drug सस्ती है तो इसकी क्वालिटी खराब है? क्या ये सब स्टैंडर्ड drug है? क्या ये अपना इफेक्ट प्रोड्यूस नहीं करेगा? क्या ये अपना थेराप्यूटिक वैल्यू प्रोड्यूस नहीं कर सकता है? तो ऐसा नहीं है, वो दोनों इक्वल इफेक्ट प्रोड्यूस करेंगे, लेकिन generic drug सस्ती है। generic drug सस्ती है, generic drug चीप है। और सस्ती क्यों है? क्योंकि जो generic मैन्युफैक्चरर है उनको इन्वेंशन के लिए कोई पैसा खर्च करने नहीं पड़ी। उनके पास जो पंद्रह से बीस साल का टाइम एक्सपेंड करना था वो टाइम उन्होंने उस पर खर्च नहीं किया। उनके पास बनी बनाई drug मिल गई, उनकी वो मार्केटिंग भी नहीं करनी पड़ रही है, उनको एडवर्टाइजमेंट भी नहीं करनी पड़ रही है और उनका drug सेल हो रहा है। इसके चलते क्या होगा कि जो generic drug होंगे वो generic drug बहुत सस्ती होंगे compare to the branded drug. तो ये तो हमने डिस्कस किया कि generic drug और ब्रांडेड drug में क्या डिफरेंस है। अब परेशानी क्या है, गवर्नमेंट चाहती है कि डॉक्टर generic drug को प्रेस्क्राइब करे, ब्रांडेड drug को प्रेस्क्राइब नहीं करे, ताकि पेशेंट को सस्ती मेडिसिन मिल सके। लेकिन मैनु जो Medical प्रैक्टिशनर है वो चाहते हैं कि वो ब्रांडेड drug को प्रिस्क्राइब करें, फार्मासिस्ट भी चाहते हैं कि वो ब्रांडेड drug को सेल करें। अब यहाँ पे डिस्प्यूट होंगे, जबकि इसका जस्ट अपोजिट वेस्टर्न कंट्री में, यू एस कंट्री में जो फिजिशियंस हैं, जो फार्मासिस्ट हैं, उनकी यही कोशिश होती है कि वो सिर्फ और सिर्फ generic drug को ही प्रिस्क्राइब करें और generic drug को ही डिस्पेंस करें, यदि वो generic drug उनके पास अवेलेबल है तो। यहाँ तक कि जो इंश्योरेंस कंपनीज है।